नमस्का दोस्तो तो क्यासे आप लोग मैंने तो कुछ दिन पहले कीरीन 820 में क्या का स्पेसिफिकेशन होगा इसके पर मैंने एक वीडियो बना आता आई बटन में आप उसे देख सकते लेकिन मुझे अभी एक निउस मिला है यह जो कीरीन 820 इसका प्रोसेसिंग पावर जो स कर देना अगर वीडियो ना पासाद है तो वीडियो को डिजलाइक भी कर देना तो चलिए शुरू करते आज का वीडियो किरीन 820 और स्नाप्ड्यागन 855 दोनों ही प्रोसेसर 64 बीट्स ओक्टाव कोर प्रोसेसर है पहले एनुस आया था कि जो किरीन 820 इसके कोर प्रोसेशन की बात करूँ तो स्नाप्ड्यागन 855 में चार कोटेक्स A76 कोड और चार कोटेक्स A55 कोडे लेकिन किरीन 820 में हाई परफ्रोमेंस कोटेक्स A76 होगा और लोः परफ्रेमस कोटेक्स A55 होगा और ए इन्फरमेशन आया है कि इसका हाई परफ्रोमेंस Speed वह 2.6 GHz से बिजादा होगा वैसे इसका क्या importance है यह मैं वीडिय मेगार्च और अगर इसके स्टोरेज सपोर्ट की बात करें तो स्नाप्जापन 855 में EMMC 5.1, UFS 2.1 और UFS 3.0 तो जरूर है लेकिन किरीन 820 में क्या का होगा इसके बार में अभी तक कोई इंपर्मेशन नहीं मिला है लेकिन मुझे आशा लग रहा है UFS 3.0 तक तो जरूर होगा और अगर इसके कैमेर की बात करें स्नाप्जापन 855 में सिंगल कैमेरा में 192 मेगापिक्सल और डॉल कैमेरा में 22 प्लस 22 मेगापिक्सल का सपोर्ट है लेकिन किरीन 820 में हमें या फिर पेंटा कैमेरा जरूरूर देखा है क्योंकि देखिए क्वाट कैमेरा सिटप तो 100 परसेंट होगा लेकिन हुआवे जो फ्यूचर के स्मार्टपोन लॉंच करने बाला है जैसे के पी फोर्टी या उस जैसा कूछ बैसे फोन में हुआवे आपना पांच कैमेरा इस अप्रोट लिंक है जिसका स्पीड है 150 Mbps लेकिन इसमें 5G सपोर्ट है लेकिन इन बिल्ट 5G चीप नहीं है अलाग से 5G चीप इसमें इंस्टल करना परेगा इसलिए इसमें 5G एक्स्टर्न है लेकिन किरीन 820 में 5G कनेक्शन है लेकिन वो एक इन बिल्ट 5G प्रोसेसर अगर मैं इसके अंटूट स्कोर की बात करूँ तो अब्यस्ली अंटूट स्कोर के मामले में स्नैप जाकॉन 855 को बीट करना मुश्की लेकिन बस 40,000 का गयाप है जो कि अंटूट के मामले में उतना ज्यादा उपर नीच नहीं होता तो देख सकते 855 का जो अंटूट मेमोरी स्पीड और यूजर इंटरफेस ये चारो चीजों को मिला के अंटूटूट का स्कोर बरता है वैसे ये चीज मैंने आभी आपको क्यू पाताया आप गीकबें स्कोर में देख सकते आग गीकबें स्कोर में देखिए किरीन 820 का सिंगल कोर स्कोर है 3490 और 855 का सिंगल किरीन 820 का और अगर मैं मल्टिकोर की बात कर दो दोनों प्रोसेसर का बिल्कुर सेम 11,22 अब देखिए आप मुझसे पूछना चाहेंगे कि गीकबें स्कोर में कीरीन 820 बेटर पर्फूर्म कर रहा है लेकिन अंटूटू में लोवर पर्फूर्म क्यों कर रहा है इसका वो अंटूटू स्कोर के मामले में भी ज्यादा स्कोर करेगा इसलिए मैं यहां पर जो कहना चाहूंगा वो है किरीन 820 और स्नाप्यागोन 855 का जो RAW CPU पावर वो एक्जक्ली सेम है लेकिन जो ग्राफिस काड पावर वो स्नाप्यागोन 855 का ज्यादा है और अगर मैं ग्रा यह दोनों में इस्तेमल किया गया है इसलिए मेरे ऐसा उम्मीद है कि इसका जो ग्राफिक्स प्रोसेसिंग पावर वो लगबग डाइमेंसीटी 1000 जैसा ही होगा और हुआवे के तरस से भी ऐसा कहना है कि यह जो माली G77 का GPU पाफ्रोमेंस वो दर असल जो माली G76 था उससे ल चीज़ कहना चाहूंगा यह जो कीरीन 820 बला जो स्मार्टफोन वो इंडिया में आएगा कि नहीं इसके बार में कोई पता नहीं अगर आता है तो बहुत ही बढ़िया अगर नहीं आता है तो हुआवे अपना कीरीन 820 बला कोई स्मार्टफोन लॉंच करेगा चाइना में अगर आप में से कोई ऐसा चाता है कि आप इंपोर्ट करके बहां से इधार लाए तो उस स्मार्टफोन का प्राइस बरके होगा 22-23 रुपाई अगर 22-23 रुपाई भी होता है तो उस प्राइस में यह बला स्मार्टफोन टोटाली अन्वीटेबल होगा इसलिए मैं कहा रह जरूर बनाऊंगा तो मिलते अगले वीडियो पे तब तक stay tuned and always remember think positive, be positive. Thank you.